नमस्कार छात्रों, मैं डिम्पल सैनी फिर से लेकर आई हूँ आपके लिए संस्कृत की ऑनलाइन क्लास। तो आपका हार्दिक स्वागत है आपकी इसी संस्कृत की ऑनलाइन क्लास में। हमने अगली कक्षा में पढ़ा था सर्वनाम। सर्वनाम के सबसे पहली वाली जो क्लास थी उसमें हमने पढ़ा था सर्वनाम के भेद, सर्वनाम किसे कहते हैं, क्या रूप होते हैं, और उसके बाद में हमने पढ़े थे सर्वनाम के शब्द रूप। ठीक है, अब हम लेकर आए हैं हमारा जो तीसरा टॉपिक है, किसका? शब्द। शब्द के तीन भेद, नाम, धातु, अवयव। अब नाम के तीन भेद, संज्ञा, सर्वनाम और विशेषण। तो यही जो नाम के तीन भेद है, इसका अंतिम टॉपिक है हमारा विशेषण। इस विशेषण को पढ़ेंगे, ये विशेषण क्या है, कैसे है, कैसे ये नाम में आया है। अब विशेषण को नाम में क्यों लिया है? क्योंकि जब हम विशेषता बताते हैं, देखिए कोई विशेषता बताई है कि पेन काला है, इसकी क्या विशेषता बताई? अगर पेन है, यह पेन है, अगर साधारण सा हम बताते हैं तो सिर्फ एक साधारण बात है, सामान्य बात है, इसकी कोई ऐसी कोई क्वालिटी बताई नहीं है। ठीक है, लेकिन जैसे ही हमने इसके रंग के बारे में बताया कि यह पेन काला है, तो काला बोलते ही इसकी विशेषता पता चली कि ये काले रंग का है। ठीक है, इसका जो कलर है वो काला है। ठीक है, इससे पता चलता है। तो ये विशेषता किसकी बताई है हमने? पेन की। पेन क्या है? नाम। और जो विशेषता बताई है वह भी नाम के रूप में ही बताई है। ठीक है, किस रूप में? कि काला है। अगर क्योंकि इस जो ये रंग दिख रहा है हमें, ये डार्क कलर जो दिख रहा है इसको काला रंग बोलते हैं। अगर ये थोड़ा लाइट कलर दिखता, हो सकता है सबसे ज़्यादा इसके अपोजिट होता तो बिल्कुल वाइट कलर होता, तो हम बोलते हैं ये पेन सफ़ेद है। ठीक है, तो जो ये विशेषता होती है, बहुत सारी विशेषता होती है, ऊपर है, नीचे है, काला है, सफ़ेद है, बड़ा है, छोटा है, मोटा है, पतला है, सुंदर है, भद्दा है, है ना, नीला है, पीला है, ये सब क्या होते हैं? नाम होते हैं ना, क्योंकि अलग-अलग नाम है इसलिए अलग-अलग विशेषताएं हैं, तो नाम में ही इनको रखा गया है। जैसे संज्ञा नाम है, सर्वनाम संज्ञा के रूप होते हैं, और फिर इन सर्वनाम और संज्ञा की जो विशेषता बताते हैं वे भी नाम के रूप में ही बताते हैं, इसलिए इसे नाम में ही रखा गया है। तो आज हमारा टॉपिक है विशेषण, यानी कि विशेषता क्या होती है ये हम आज पढ़ेंगे। ठीक है, तो हम चलते हैं विशेषण की तरफ। विशेषण, ठीक है, विशेषण का मतलब क्या हुआ कि जो विशेषता बताता है। अब विशेषता किसकी बताई जाती है? सामान्य तौर पर जो संज्ञा और सर्वनाम होते हैं उनकी जो विशेषता बताई जाती है उसे क्या कहते हैं? विशेषण। अब विशेषण भी इसके दो पार्ट दिए हुए होते हैं, एक तो विशेष्य होता है यानी कि जिसकी विशेषता बताते हैं, और जो विशेषता बताई जाती है वे विशेषण कहते हैं, जिसके बारे में। तो इसके शब्द का हम रूप देखते हैं कि जिस शब्द की विशेषता प्रकट होती है, जिस शब्द की विशेषता प्रकट होती है उसे विशेष्य कहते हैं। कैसे? जैसे हमने यहाँ लिखा है सुंदर बालक, ठीक है, बालक कैसा है? सुंदर। अब जिस शब्द की विशेषता प्रकट होती है, किसकी विशेषता होती है? बालक की, कि बालक कैसा है? सुंदर है। तो सुंदर क्या है? इसकी विशेषता।
सुंदर तो हो गई इसकी विशेषता, और जो बालक है वो हो गया हमारा विशेष्य। ठीक है, बालक क्या हो गया? विशेष्य। और विशेषण किसे कहेंगे कि बालक कैसा है? सुंदर है, बहुत सुंदर है। इसी प्रकार से आगे चलते हैं कि विशेषण शब्द की लिंग, वचन और विभक्ति वही होती है। विशेषण जो शब्द होता है उसकी, मान लीजिए सुंदर है, इसकी जो विभक्ति होगी वो क्या होगी? लिंग, वचन और विभक्ति वही होती है जो लिंग, वचन और विभक्ति विशेष्य की होती है। यानी कि जो बालक की स्थिति है वही इस विशेषण की स्थिति होगी, जो इसकी विशेषता बताई गई है वही स्थिति होगी। इस कर्ता के अनुसार इस विशेषण की स्थिति बदलेगी। मान लीजिए हमने यहाँ बालिका लिया, ठीक है, बालिका लिया, बालक सुंदर है, अब हमने ले लिया यहाँ बालिका, ये स्त्रीलिंग है, बालक पुल्लिंग है। तो जैसे ही बालिका लिया, हमने यहाँ पर विशेषण की जो स्थिति है वो बदल दी। पहले था यहाँ सुंदर, अब हो गया सुंदरी। बालिका सुंदर नहीं, सुंदरी बालिका, ठीक है, सुंदर बालिका नहीं होगा, सुंदरी बालिका, सुंदर बालक होगा, ठीक है। अब मान लीजिए हम यहाँ पर आते हैं नपुंसकलिंग में, ये था हमारा पुल्लिंग, ये है हमारा स्त्रीलिंग और ये है हमारा नपुंसकलिंग, ठीक है। जैसे ही हम आते हैं नपुंसकलिंग में, यानी कि पुष्पम, पुष्पम यानी फूल, फूल क्या है? नपुंसकलिंग शब्द है। और नपुंसकलिंग की जो विशेषता बताई है, लिंग के अनुसार बता रही हूँ मैं आपको, नपुंसकलिंग की जो विशेषता बताई है वो क्या बताई है? पुष्पम। जैसी स्थिति कर्ता की है, यानी कि जैसे यहाँ पर शब्द है, इस शब्द की जो विशेषता बताई है, या तो संज्ञा है या सर्वनाम है। जो संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताई है, तो संज्ञा सर्वनाम जिस रूप में होंगे उसी रूप में उनकी विशेषता होगी। तो यहाँ पुष्पम बताया है, यहाँ सुंदरम हो गया। देखिए, सुंदर बालक, सुंदरी बालिका, सुंदरम पुष्पम। सुंदर को अलग अलग रूपों में लिया, क्योंकि हमारा जो यहाँ पर कर्ता है वो भी अलग अलग रूपों में है। तो यही है कि जो विशेषण शब्द होता है, यानी कि जो सुंदर शब्द है, उसका लिंग वचन और विभक्ति वही होगी जो लिंग वचन और विभक्ति विशेष्य की होती है, यानी कि कर्ता की होती है। कर्ता यानी कि जो संज्ञा या सर्वनाम है, या तो संज्ञा होगा या सर्वनाम होगा, क्योंकि विशेषता किसकी, नाम के तीन भेद होते हैं, संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण। संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त करते हैं सर्वनाम को, और संज्ञा और सर्वनाम की जो विशेषता बताते हुए विशेषण कहलाते हैं। तो तीनों भेद इसी में इंक्लूड होते हैं, नाम में ही इंक्लूड होते हैं। तो ये इनके नाम है और इसी स्थिति में इनकी रूप बनेंगे। ठीक है, आगे चलते हैं हम कि जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाती है, ठीक है, जिस भी संज्ञा या सर्वनाम की, मान लीजिए राम, ठीक है, या वह, ये तो हो गया हमारा संज्ञा और ये हो गया हमारा सर्वनाम।
संज्ञा तो हो गया हमारा राम और सर्वनाम हो गया हमारा वह, ठीक है। जिस संज्ञा या सर्वनाम शब्द की विशेषता बताई जाती है उसे विशेष्य कहते हैं। क्या कहते हैं? विशेष्य। राम मान लो या वह सुंदर है, क्या है? सुंदर है, ठीक है। राम सुंदर या सह बोल सकते हैं हम, वह को सह बोल सकते हैं, सह सुंदर। दोनों की एक ही विशेषता बताई कि राम सुंदर या सह सुंदर, या तो राम सुंदर है या वह सुंदर है, ठीक है। सुंदरता बताइए उसकी विशेषता। आगे चलते हैं, जैसे रमेश कुशल, रमेश कुशल, तो यहाँ पे जो रमेश है, ठीक है, जो रमेश है वो कौन है यहाँ पर? संज्ञा। और संज्ञा की क्या विशेषता बताइए कि वो कुशल है, तो कुशल तो हो गया इसका विशेषण और रमेश क्या हो गया इसका विशेष्य। रमेश हो गया हमारा विशेष्य, ठीक है। आगे चलते हैं, इस वाक्य में रमेश की विशेषता कुशल बताई है, बिल्कुल, और शब्द से बताई जा रही है, इसलिए रमेश जो शब्द है वो विशेष्य है और कुशल विशेषण कहलाएगा, ठीक है। समझ में आया आप सभी को? आगे चलते हैं हम कि संस्कृत में विशेषण के और विशेष्य के कुछ नियम निर्धारित किए गए हैं। उन नियमों को पढ़ना बहुत जरूरी है और उससे आत्मसात करना पड़ेगा, हमें समझना पड़ेगा कि नियम क्या कह रहे हैं, ठीक है। पहला है हमारा कि विशेष्य प्रधान होता है। देखिए विशेष्य प्रधान होता है, ठीक है, और विशेषण अप्रधान होता है। विशेष्य की मतलब कि जो विशेष्य है, जैसे रमेश है वो प्रधान होगा। विशेषता किसकी बताई जा रही है? रमेश की बताई जा रही है, इसलिए वो प्रधान होगा। विशेष्य सदा सामान्य रूप में ही ज्ञात होता है। सामान्य रूप मतलब कि बिल्कुल नॉर्मल रूप में होता है, उसका कोई और, और उसमें शब्द इंक्लूड नहीं किए जा सकते हैं। विशेषण से निश्चित गुण, रूप, आकार आदि का ज्ञान होता है। विशेषण से क्या पता चलता है कि राम बुद्धिमान है या राम सुंदर है या राम मोटा है या राम पतला है या राम लंबा है या राम छोटा है। तो विशेषण से, उस गुणों से पता चलेगा कि विशेष्य की स्थिति क्या है, विशेष्य की कौन सी विशेषता बताई जा रही है, वो विशेषण से पता चलेगा, उसके निश्चित गुण, रूप, आकार आदि का ज्ञान होता है। जैसे नील कमल, ठीक है, नील कमल यानी कि नीला कमल। इस उदाहरण में जब तक सिर्फ कमल शब्द बोला जाएगा, जब तक कमल बोला जाएगा तब तक सामान्य स्थिति रहेगी। कमल क्या है? एक फूल का नाम है, लेकिन फूल कैसा है, कमल की क्या स्थिति है, उसका रंग कैसा है, उसका आकार कैसा है, उसकी स्थिति क्या है, ये जानने के लिए हमें उसके विशेषण को पढ़ना पड़ेगा। तब तक हमें पता नहीं चलेगा कि कमल किस रंग का है, परंतु नील कमल बोलते ही हमें पता चल जाएगा कि कमल का रंग है वो क्या है, नीला है। कैसा है? नीला है, और नीला उसकी विशेषता है। जो नील लिखा हुआ है वह उसकी विशेषता कहलाएगा। जैसे जो लिंग और जो वचन और जो विभक्ति विशेष की होती है, वही लिंग और वही वचन और वही विभक्ति विशेष विशेषण की भी होगी, यानी उसी स्थिति में विशेषण, विशेष की स्थिति में विशेषण लिखा जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम विशेषण के प्रकार। पहला है हमारा गुणवाचक विशेषण, दूसरा है हमारा संख्यावाचक विशेषण, तीसरा है हमारा परिमाणवाचक विशेषण और फिर अंतिम यानी कि चौथा है हमारा सार्वनामिक विशेषण। ठीक है, गुणवाचक विशेषण, संख्यावाचक विशेषण, परिमाणवाचक विशेषण और संख्यावाचक विशेषण। अब इनका अलग-अलग वर्णन क्या है ये हम पढ़ते हैं। तो पहला है हमारा गुणवाचक विशेषण। क्या कह रहा है गुणवाचक विशेषण, यानी कि गुण। गुण से आप समझ गए होंगे कि गुण क्या होते हैं। गुण बहुत सारे होते हैं, रंग में होते हैं, आकार में होते हैं या अच्छाई में होते हैं। गुण बुरे भी होते हैं, अच्छे भी होते हैं। ठीक है, गुण का मतलब ऐसा नहीं है कि अच्छे ही है, बुरे भी होते हैं। ठीक है, देखने में होते हैं, है ना, हमें वो किस तरह का दिखाई दे रहा है। तो गुण कई प्रकार के होते हैं, इसलिए गुणवाचक विशेषण में बहुत सारी चीजें चीजें आ जाएगी, बहुत सी चीजें आ जाएगी इसके अंदर कि जिस शब्द से संज्ञा या सर्वनाम के गुण का बोध होता है उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। जिस शब्द से संज्ञा सर्वनाम के गुण का, ठीक है, उसमें रंग भी आ सकते हैं, आकार भी आ सकता है, प्रकार भी आ सकते हैं, उसका छोटा बड़ा ऊंचा नीचा कई प्रकार की चीजें उसमें आ सकती है। गुण का तात्पर्य सिर्फ अच्छी विशेषताओं से नहीं है, ठीक है, अपितु यहाँ गुण का तात्पर्य है किसी भी वस्तु या व्यक्ति की विशेष स्थिति, विशेष दया, विशेष दिशा, विशेष रंग, गंध, काल यानी कि स्थान, आकार, रूप, स्वाद, बुराई, अच्छाई, बहुत सारी। यही कहा कि गुण का मतलब अच्छा नहीं, बुरा भी हो सकता है, अच्छे गुण भी हो सकते हैं, बुरे गुण भी हो सकते हैं। ठीक है, तो सारी स्थिति में उसे गुण ही बोलेंगे और कुछ नहीं बोलेंगे, वो गुणों में ही आएगा, चाहे वो रंग में आता है या गंध में यानी स्मेल में आता है या समय के अनुसार आता है, तो वह सारे गुण में ही आएंगे। अतः जो विशेषण किसी संज्ञा या सर्वनाम की उपयुक्त विशेषा विशेषताओं का बोध कराए उसे गुणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, अगर इनके अनुसार कोई इस वाक्य बना हुआ है, इन शब्द, इन गुणों को लेकर, इन विशेषताओं को लेकर कोई शब्द बना हुआ है यानी कि कोई वाक्य बना हुआ है, तो वह गुणवाचक विशेषण के अंतर्गत आएगा। ठीक है, अब हम देखते हैं गुणवाचक विशेषण किस प्रकार के होते हैं।
संस्कृत में वह किस तरह के होते हैं, अलग अलग स्थिति में होते हैं। जैसे गुण में ले लिया मान लो, तो गुण देखो बहुत सारे होते हैं, मैं आपके लिए कुछ ही लेकर आई हूँ यहाँ पर। दयालु, दयालु यानी कि वो दयावान है। क्रूर यानी कि बहुत गुस्से वाला है, क्रूर है, ठीक है, दया नहीं करता। दयालु का उल्टा बिल्कुल क्रूर होता है, ठीक है। और मनोहर यानी मन को हरने वाला है, ठीक है, लोगों के मन को हरने वाला है, मीठी मीठी बातें करने वाला, उसके अंदर ये गुण है, ये गुण में आ गया। अब आता है श्वेत रंग। रंग का जैसे रंग और श्वेत यानी कि रंग के बारे में बताया है कि कौन कैसा है। कृष्ण यानी कि काला, रक्त यानी कि लाल, नील यानी कि नीला, यानी कि हम कह सकते हैं कृष्ण वर्ण। वर्ण यानी रंग होता है, वर्ण का मतलब होता है एक रंग भी होता है, ठीक है, वर्ण का मतलब रंग भी होता है, यानी कि कृष्ण वर्ण यानी कि काले रंग का, रक्त वर्ण यानी कि रक्त कैसा होता है, हमारा जो ब्लड है वो कैसे रंग का है, लाल रंग का यानी कि लाल रंग का, और नील वर्ण यानी कि नीले रंग का। तो यहाँ पे रंग के गुण बताए हैं कि रंग कौन कौन से गुणों में आ सकता है। अब आता है आकार। आकार यानी कि बड़ा छोटा, ठीक है, उन्नत यानी कि बहुत ऊंचा उच्च शिखर वाला, विशाल यानी बहुत बड़ा, और ज्येष्ठ। ज्येष्ठ का मतलब होता है, ज्येष्ठ का यूज में आता है जब हम भाइयों में या एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति की तुलना करते हैं उम्र में, तो वह ज्येष्ठ आता है और दूसरा जो छोटा होता है वह अनुज, यानी कि जो बड़ा होता है वो ज्येष्ठ गिना जाता है और बड़े का छोटा, बड़े का जो विलोम है वो छोटा होता है। ऐसे ही ज्येष्ठ का जो विलोम है वो अनुज कहा जाएगा, यानी कि छोटा भाई और ज्येष्ठ भाई यानी कि बड़ा भाई, ठीक है। इस तरह से उसका आकार बताइए, आकार किसका बताया है, उम्र का आकार बताया कि उम्र में वो बड़ा है। ऐसे ही आता है स्वाद। स्वाद देखिए, मधुर, मधुर यानी मीठा, अम्ल, अम्ल यानी क्या होता है, अम्ल कैसे होते हैं, खट्टे होते हैं, ठीक है, और कटु यानी कड़वा, ठीक है, यानी कि मधुर यानी मीठा, ये जो आम्रम है, आम्र फल है, कैसा है, मीठा है। और हमारा जो नींबू होता है वो कैसा होता है, खट्टा होता है यानी कि अम्ल होता है। और जो कटु, कटु यानी कि करेला कैसा होता है, कड़वा होता है, सभी को पता है करेला कैसा होता है, ठीक है। अब आता है काल बोधक। काल बोधक का मतलब होता है समय का ज्ञान कराने वाले गुण, जिससे समय का पता चलता है। भारतीय संस्कृति अति प्राचीन है, ठीक है, उसकी क्या विशेषता बताई है कि वो बहुत प्राचीन है यानी कि पुरानी है, उसकी विशेषता बताई है। तो यहाँ पे काल बोधक में आ गया प्राचीन, प्राचीन यानी पुरानी, पुरातन यानी कि वो भी पुराने में ही आता है, और नवीन यानी कि नया, आधुनिक नवीन जीवन यानी कि हमारा जो आधुनिक जीवन है, आज का जो जीवन है नया, वो जो जीवन है वो कैसा है, नया है, बिल्कुल नवीन, नवीन यानी नया। तो ये काल बोधक है जिसमें समय से इसकी विशेषताओं का ज्ञान होता है। फिर स्थान बोधक, स्थान बोधक यानी कि ये व्यक्ति भारतीय है और ये व्यक्ति पाश्चात्य है, ठीक है, पाश्चात्य यानी विदेशी है और भारतीय यानी कि भारतीय, पाश्चात्य और वैदेशिक, ठीक है, इनको लेकर हम स्थान का बोध कर सकते हैं कि अलग-अलग देश के हैं या हमारे देश के नहीं, भारतीय यानी कि स्वदेशी है, ये यहाँ के है, ये वहाँ के है, इस तरह से स्थान बोधक यहाँ पर आ जाता है। अब आता है अवस्था बोधक, किस अवस्था में है, किस स्थिति में है, संज्ञा सर्वनाम यानी कि वह किस स्थिति में आया है। तो होगा यहाँ पर पहला आर्द्र। आर्द्र का मतलब होता है गीला, ज्वलित यानी कि जलता हुआ और पक्व यानी कि पका हुआ। मान लीजिए हम कहते हैं कि एक वस्तु है, वस्त्र हमारे आर्द्र हो चुके हैं यानी कि गीले हो चुके हैं, ठीक है। फिर है ज्वलित, ये जो इस क्या बोल सकते हैं, ज्वलित में हम बहुत सारी चीज़ें बोल सकते हैं। ये जो वन है दावाग्नल हो गया, मतलब कि जंगल जल गया, तो ये ज्वलित अवस्था है। ये जो लकड़ियां हैं सारी वो ज्वलित अवस्था है, तो लकड़ी भी क्या है, संज्ञा है, ठीक है। तो ये ज्वलित अवस्था में आ गई। पक्व, अगर किसी फल के बारे में कहा गया है, आम के बारे में कह देते हैं हम, तो वो पक्का हो गया, यानी कि आम, आम जो हमारा है वो पक चुका है पूरी तरीके से, तो वो पक्व की स्थिति आ जाती है। तो ये अवस्था बोधक है। फिर है दशा। दशा का मतलब होता है स्थिति, ठीक है। यहाँ पर है स्वस्थ, आप कैसी दशा में हो, आप जो अभी हो यहाँ पर हाजिर है, तो हम कैसे हैं, स्वस्थ है या अस्वस्थ है या रुग्ण है। अस्वस्थ यानी कि हम ठीक है, बिल्कुल तंदुरुस्त, अस्वस्थ यानी कि बीमार है, रुग्ण या भी नहीं भी बीमार होता है, या आप ज्वर पीड़ित तो हो, या क्या कोई चोट लग गई है, इस तरह से दशा बताई गई है कि आपकी दशा है वो कैसी है, ठीक है। तो ये थे हमारे सारे गुणवाचक विशेषण जो संस्कृत में प्रचलित रहते हैं। ऐसे इस तरह के वर्ण आते हैं, यानी कि इस तरह के शब्द आते हैं जिनसे हमें विशेषण निकालना होता है कि कौन से विशेषण आते हैं ये, ठीक है। आगे चलते हैं हमारा संख्यावाचक विशेषण। संख्या से देखिए हमें पत-, पहले से ही पता चल रहा है संख्या क्या होती है, नंबर वन टू थ्री फोर है ना, बहुत सारे, एक दो तीन चार पाँच छः जितनी भी है, दो लीटर है, दो गुना है, चौराया है। तो ये जब संख्यावाची जो शब्द आते हैं वे सारे संख्यावाचक विशेषण में गिने जाते हैं। तो क्या कह रही है परिभाषा, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की संख्या संबंधी विशेषता का बोध कराते हैं उसे संख्यावाचक विशेषण कहते हैं, ठीक है। संख्यावाचक विशेषण दो प्रकार के होते हैं, एक तो निश्चित संख्यावाचक होता है जिसमें क्या कहा जाता है, निश्चित यानी फिक्स। निश्चित हमने पढ़ा था, हम जब सर्वनाम पढ़ रहे थे निश्चयवाचक सर्वनाम, उसमें निश्चित, ठीक है, उसकी स्थिति निश्चित है यानी फिक्स है कि ऐसा ही है। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या संबंधी विशेषता का बोध कराते हैं, जैसे जैसे टीम में कितने मेंबर होते हैं, क्रिकेट टीम में कितने खिलाड़ी होते हैं? ग्यारह, ठीक है, ग्यारह खिलाड़ी की टीम होती है और सात खिलाड़ी कबड्डी में होते हैं। ऐसे अलग-अलग एक संख्या बताई है, तो जो फिक्स है ना, निश्चय है, ग्यारह ही रहते हैं। एक टीम में ग्यारह खिलाड़ी है तो ग्यारह ही रहेंगे, बारह ना होंगे और ना दस होंगे, ठीक है। कबड्डी की टीम में हमारे सात खिलाड़ी होते तो सात ही होंगे, छः या आठ नहीं होंगे। तो ये निश्चय है, निश्चित किया हुआ है, तो वे संख्या सारी निश्चयवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक विशेषण में आ जाती है। तो जो शब्द संज्ञा सर्वनाम की निश्चित संख्या संबंधी विशेषता बताते हैं उसे निश्चित वाचक निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं, ठीक है। जैसे कक्षायाम विंशति छात्रा सन्ति, यानी कि कक्षा में बीस छात्र है। कितने हैं? बीस, बीस छात्राएं वहां पर है। उद्याने पंचविंशति वृक्षा सन्ति, उद्याने यानी बगीचा, बगीचे में पंचविंशति का मतलब होता है पच्चीस वृक्षा, वृक्षा यानी कि पेड़ है, ठीक है। पच्चीस स्थिति एक बगीचा है, उसमें उसकी क्या विशेषता बताई है कि उसमें पच्चीस पेड़ है। एक कक्षा बताई है, उसमें बोला है कि बीस छात्राएं हैं, छात्र भी होंगे लेकिन विशेषता बताई है कि उसमें बीस तो केवल छात्राएं हैं, ठीक है। तो ये संख्यावाचक हमारा विशेषण है, ठीक है। आगे चलते हैं हम अनिश्चित वाचक, अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। पहले तो फिक्स था, नंबर बताए थे हमें बीस और पच्चीस, अब नंबर बताते हैं क्या, देखते हैं हम क्या कह रहे हैं कि जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की अनिश्चित संख्या संबंधी विशेषता का बोध कराते हैं, अनिश्चित संख्या फिक्स नहीं है यहाँ पर, उसे अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे केचन यानी कि कितनी, केचन यानी कि कहाँ, कति यानी कि कितनी, सर्वे यानी सभी। अब सभी में कितने आ गए, एक दो तीन दस पंद्रह सौ हजार, कितने, सभी कितने होते हैं, कोई फिक्स नहीं है, अनिश्चित है, ठीक है। बहु यानी कि बहुत, अब बहुत में कितना है, है ना, कितना हो गया बहुत, पानी बहुत आ गया तो कितना आया है भाई, है ना। हम सब्जी बहुत ले आए तो कितनी लाए हैं, है ना। छात्र बहुत है, है ना, तो बहुत कितने हैं, नंबर नहीं पता है ना हमें, तो संख्या फिक्स नहीं है, अनिश्चित है, तो वहां पर अनिश्चित वाचक विशेषण कहलाएगा। अनेक, अनेक मतलब कितने, एक दो, कितने, कितने होते हैं अनेक, कोई गिनती नहीं है। अनेक में तो हजार भी होते, करोड़ भी होते, कोई लिमिट नहीं है, अनगिनत होते अनेक में। कतिपय यानी कि कभी, कब, कितना, ठीक है, आदि इस प्रकार से कई शब्द आते हैं। जैसे कक्षाया केचन छात्रा संति, कक्षा में कितनी छात्राएं हैं, कितनी है, कुछ है, कुछ छात्राएं हैं तो कितनी है हमें पता नहीं है, हमें इसका फिक्स नहीं है, हमें निश्चित अवस्था नहीं पता चल रही है, इसलिए केचन, केचन इसकी विशेषता हो गई कि कुछ छात्राएं हैं पर कितनी है ये पता नहीं चल रहा है, इसलिए अनिश्चित अवस्था है। बहव बालका क्रीडन्ति, बहव बहुत से बालका खेलते हैं, है ना, बहव बालका क्रीडन्ति बहुत से बालक खेलते हैं, लेकिन कितने खेलते हैं ये नहीं पता है, अनिश्चित स्थिति सामने आ रखी है। तो ये जो बहव है यह भी विशेषता है, तो इस विशेषता के कारण ये विशेषण कहलाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं हम, हमारा जो थर्ड नंबर का टॉपिक है वो हमारा है परिमाणवाचक विशेषण। परिमाण का मतलब होता है हम जब मेजरमेंट लेते हैं, जैसे दूध है, ऑयल, जो ये लिक्विड चीज़ें होती है उनका जो मेजरमेंट होता है, या ठोस भी होती है जिसको किलोग्राम में हम मेज़र करते हैं, तो वो सारी चीज़ें परिमाणवाचक विशेषण में आ जाएगी। जैसे एक लीटर दूध, दो किलो चीनी, कुछ भी ले सकते हैं हम, है ना। तो कोई भी वस्तु कोई भी हो सकती है, हमें सिर्फ मेज़र बताना है उसका। तो हम जब संख्या में लेते हैं तो वो जो एक लीटर है, दो किलो है, पाँच मीटर है, है ना, दस किलोमीटर है, है ना, जो मेज़र लिया है हमने, जो परिमाण किया है, नापा है, जब नाप तोल की स्थिति आती है तो वह सारी परिमाणवाचक विशेषण के अंतर्गत आता है। तो क्या कह रहा है, परिमाण का सामान्य अर्थ है नाप तोल। देखिए आ गया, जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की नाप तोल संबंधी विशेषता को प्रकट करे उसे परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। ठीक है, प्राचीन परिमाण की इकाई के शब्द निम्न है। अभी तो देखिए अलग हो गया है, प्राचीन कैसे थे, जैसे विशेष वर्तमान की नाप तोल प्रणाली संस्कृत में नहीं मिलती है। अभी जो ये लीटर, मीटर, किलोग्राम है ना, ये संस्कृत में नहीं है। प्राचीन पहले आ, रत्ती, तोला, उन माशा उसमें मापा जाता था। हाँ, बहुत सारे अलग-अलग नाम थे इनको नापने के लिए, और जैसे पैसों के भी अलग-अलग नाम थे, आना है ना, या फिर रत्ती में होता था। गोल्ड को जैसे आज जो धातुएं होती है, हम जो ये जो नगीने वगैरह पहनते हैं उन्हें रत्ती में नापते हैं। तो पहले वस्तुओं को भी रत्ती में, जो हल्की और बहुत महंगी चीज़ें होती थी उनको रत्ती में मापा जाता था। तो आज वो उन माप को नहीं लिया जाता है। आज जो हम पढ़ रहे हैं वो वर्तमान की नाप तोल है, उसी को हम पढ़ेंगे। अतः इसके लिए वर्तमान प्रणाली को ही स्वीकार किया गया है। ठीक है, जैसे एक लीटर दुग्धम, तो एक लीटर तो देखिए यहाँ पर क्या एक हिंदी शब्द है, तो इसी को लिया है एक लीटर दुग्धम। और जो ये सर्वनाम या संज्ञा है इसकी, इसको तो हमने संस्कृत में ले लिया, लेकिन ये जो इसकी माप बताई है, जो विशेषता बताई है, वह हिंदी के रूप में ही है, जो आज की प्रणाली है उसके अनुसार आएगा, यानी कि एक लीटर दूध। सप्त मीटर परिमितम वस्त्रम, यानी कि सात मीटर कपड़ा। ठीक है, दस ग्राम स्वर्णम, दस ग्राम सोना। ये आज की प्रणाली है, पहले की प्रणाली अलग थी। ठीक है, तो ये था हमारा परिमाणवाचक विशेषण। अब आते हैं हम सार्वनामिक विशेषण। किसमें आते हैं? सार्वनामिक विशेषण। तो सार्वनामिक विशेषण क्या कह रहा है? जो सर्वनाम विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं, ठीक है, जो सर्वनाम विशेषण के रूप में प्रयुक्त होते हैं वे सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। सर्वनाम कैसे? राम न बोल के वह बोल दिया, सह बोल दिया, सीता ना बोल के सा बोल दिया, है ना। फल ना बोल के हमने क्या कहा? फलम या तत् बोल दिया, ठीक है, फलम ना बोल के हमने तत् बोल दिया। तो जो संज्ञा के स्थान पे हम सर्वनाम बोल रहे हैं तो वह सर्वनाम से जब हम संबोधित करते हैं वाक्य को या कर्ता को, किसी को भी हम संबोधित करते हैं तो वह सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे सह बालक गच्छति, अब हम यहाँ लिखते हैं कि बालक गच्छति, बालक जाता है, तो कौन सा बालक जाता है? वह बालक। सर्वनाम संबोधित करके कह रहे हैं हम कि वह बालक जाता है, यानी कि सह हमारा क्या है यहाँ पर? विशेषण, ठीक है। अगला है तस्य छात्र से नाम उमेश अस्ति। तस्य, तस्य यानी कि उस, तस्का, तस्य का मतलब क्या होता है? उस छात्र से, यानी छात्र का नाम उमेश है। तस्य छात्र से नाम उमेश अस्ति, उस छात्र का संकेत करके कह रहे हैं हम, उस सर्वनाम की ओर संकेत करके कह रहे हैं कि उस छात्र का नाम उमेश है। तो ये जो उस आया है ये क्या है? विशेषण, सार्वनामिक विशेषण। यहाँ पर संज्ञा शब्दों के साथ सर्वनाम शब्द सह, तस्य, सा का प्रयोग हुआ है, अतः सह, तस्य, सा ये सब क्या है? सार्वनामिक विशेषण कहलाएंगे, ठीक है। अहम, अवाम, त्वम, युवाम, ये सारे सार्वनामिक विशेषण कहे, कहे जाएंगे, क्योंकि ये सर्वनाम है, जो सर्वनाम से संबोधित हो रहे हैं वे सारे के सारे सार्वनामिक विशेषण कहलाएंगे। अब आता है हमारा यहाँ पर संस्कृत में शब्द, कौन से? विशेषण शब्द, ठीक है। यहाँ पर लिखेंगे हम विशेषण शब्द। अब विशेषण शब्द देखिए तीन प्रकार के होते हैं, है ना। संस्कृत में विशेषण शब्द तीन प्रकार के होते हैं और वह तुलनात्मक अवस्था में होते हैं। जैसे हम इंग्लिश में डिग्रीज पढ़ते हैं, ठीक है, अफर्मेटिव, कंपैरेटिव एवं सुपरलेटिव, उसी प्रकार से यहाँ पर हम लिखेंगे सामान्य विशेषण, तुलनात्मक विशेषण और उत्तरात्मक विशेषण। कौन सा? सामान्य, तुलनात्मक और उत्तरात्मक। सामान्य में तो सामान्य शब्द आ जाएगा, ठीक है। मान लीजिए यहाँ लिख दिया हमने उच्च, उच्च एक मूल शब्द, इसे हम सामान्य को हम मूल शब्द भी बोल सकते हैं। जब कोई शब्द है और उसको तुलना और उत्तर उत्तम अवस्था में लिखना है तो हम यहाँ पर मूल शब्द लिखेंगे। हमने यहाँ लिखा मूल, उच्च। अब तुलना करनी है, तुलना किसी दो व्यक्ति के बीच में ही की जा सकती है, ठीक है, दो व्यक्ति के, यानी कि उच्च है, अब हो गया कि उच्चतर। तुलना में हम यहाँ पर एक तर स्थिति ले लेंगे तो ये बन जाएगा, तुलना में तर लगता है और उत्तरा में तम लगता है, यानी उत्तमावस्था, इसकी उत्तम अवस्था, बिल्कुल उत्तरा नहीं होगा ये, उत्तमा, उत्तमात्मक अवस्था, ठीक है। तो यहाँ आ जाएगा हमारा उच्चतर, ठीक है, यानी कि एक ग्यारहवीं जो कक्षा है वो दसवीं कक्षा से उच्चतर है। एक स्थिति से बताया, ग्यारहवीं जो दस ग्यारहवीं कक्षा है वो दसवीं से उच्चतर है। मान लीजिए हम बोलते हैं कि दस दसवीं कक्षा उच्च माध्यमिक में आती है और उच्चतर आ गया हमारी ग्यारहवीं। अब जो कक्षाओं में जब हम विद्यालय में पढ़ते हैं तो विद्यालय की सबसे उच्चतम कक्षा कौन सी होती है? बारहवीं कक्षा। तो सबसे उच्चतम, तो हम यहाँ पे लगा देंगे इस उच्च को उच्चतर बना और उच्चतर से उच्चतम, उच्चतम। देखिए हम यहाँ जब पढ़ लेते हैं, जैसे एक कोर्ट के बारे में हम न्यायालय पढ़ते हैं तो देखिए उच्चतर कौन सा न्यायालय हो जाता है? उच्चतम न्यायालय हो गया, ठीक है। उच्चतम यानी कि कौन सा, जो सर्वोच्च है, सबसे बड़ा है, वो हो गया। यानी कि उच्चतम स्थिति बताइए, सबसे पहले वो ऊंचा है, फिर वो थोड़ा ऊंचा है, फिर वो सबसे ऊंचा है, अब इसके आगे कोई स्थिति नहीं है। तो ये उत्तम अवस्था होती है, सबसे ऊपर वाली अवस्था होती है, ठीक है। इसका हम एक टेबल के रूप में अध्ययन करेंगे, कैसे? गुणवाचक तुलनात्मक विशेषण। अब तुलना बताइए इसमें, जैसे हमने यहाँ ले लिया मूल शब्द, ये है हमारे मूल शब्द, ठीक है। अब मूल शब्द में आ गया हमारा लघु, कोमल, सुंदर, उच्च और अधिक, और भी है, हमने अभी इतने ही लिए। हम यहाँ लिखेंगे, यहाँ ये हमारी है तुलनात्मक, ये है हमारा तुलनात्मक, और ये हो गया हमारा उत्तमात्मक, यानी कि बिल्कुल उत्तम अवस्था, ठीक है। तो लघु है, लघु का तुलनात्मक क्या हो गया? लघुतर और लघुतम। लघु यानी छोटा, उससे भी छोटा, और लघुतम सबसे छोटा। फिर आ गया कोमल, यानी कि कोमल है, मुलायम है। कोमल तरह यानी कि उससे भी कोमल, उससे मुलायम है। और कोमलतम यानी कि सबसे ज्यादा मुलायम, कोलम, कोमल है, सॉफ्ट है, ठीक है। फिर आता है सुंदर, सुंदर यानी सुंदर है वह, ठीक है। और सुंदरतर, सुंदर यानी उससे, सीता गीता से सुंदर है तो सुंदरतर आ जाएगा, सीता सुंदरतर गीता, ठीक है। उसके बाद आ जाएगा सुंदरतम, यानी कि सीता सबसे ज्यादा सुंदर है, सुंदरतम सबसे ज्यादा सुंदर है, यानी कि वो उच्च अवस्था होती है, ठीक है। इसी प्रकार से उच्च हमने पढ़ ही लिया, उच्च क्या कह रहा है, ठीक है, उच्च, उच्चतर, उच्चतम, और अधिक, अधिक, अधिकतर और अधिकतम, यानी कि सबसे ज्यादा, इससे ज्यादा कुछ नहीं है। इंग्लिश में हम पढ़ सकते हैं, जैसे हम यहाँ पढ़ते हैं गुड, ठीक, और यहाँ हमारा आ जाएगा बेटर और यहाँ आ जाएगा हमारा बेस्ट। ठीक है, यहाँ जैसे आता है हमारा गुड यानी कि अच्छा, बेटर यानी इससे अच्छा और बेस्ट यानी इन सबसे अच्छा। ठीक है, यही डिग्री इस संस्कृत में तुलनात्मक विशेषण के रूप में आई गई है। ठीक है, तो आगे चलते हैं हम। विशेषण शब्दों में लिंग वचन उसी रूप में होंगे जिस रूप में संज्ञा सर्वनाम शब्द है। जिस रूप में संज्ञा सर्वनाम शब्द होते हैं तो लिंग वचन भी उसी रूप में होते हैं उसके। देखिए अब ये जो मैंने बताया था आपको उच्चतर यानी कि तुलनात्मक, उच्चतम यानी कि उत्तमात्मक। तुलनात्मक में तर लग जाता है मूल शब्द में और जो उत्तमात्मक अवस्था होती है उसमें हमारा तम लग जाता है। और जब हम विभक्ति में यूज करते हैं तो जो तर है वो पंचमी विभक्ति में आती है और तम है वो षष्ठी में भी आती है और सप्तमी में भी आती है। अगर आपके पास कोई ऐसा शब्द आ जाता है कि उच्चतर कौन सी विभक्ति में आता है तो वो पंचमी विभक्ति में आता है, और तम है यानी कि उच्चतम कौन सी विभक्ति में आता है, आप षष्ठी भी लिख सकते हैं और आप सप्तमी भी लिख सकते हैं, और दोनों ही स्थिति में आप दोनों को सही मानेंगे। ठीक है, तो ये हमारे आज के विशेषण थे। बहुत अच्छे से क्लास हुई है आज हमारी, आपको बहुत अच्छे समझ में आया होगा विशेषण क्या है, किसे कहते हैं, उसकी तुलनात्मक अवस्था क्या है, संज्ञा सर्वनाम की कौन-कौन सी विशेषता होती है, लिंग वचन या विभक्ति के रूप में कौन कौन क्या स्थिति में वो परिवर्तन होते हैं या नहीं होते हैं, विशेषण के भेद कौन से हैं, कौन कौन से भेद है, उसके हमने आज, आज सारा अध्ययन करा है, हमने बहुत अच्छे से पढ़ा है। तो आप सभी को बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। आप इसे और अच्छे से पढ़ना और कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखना कि मेरी ये जो क्लास है विशेषण की आपको कैसी लगी। आगे के लिए नेक्स्ट क्लास लेकर फिर से हाजिर होती हूँ, तब तक के लिए धन्यवाद।